Welcome to Tez education. मित्रों, आज हम पर्यावरण विषय का आठवां प्रैक्टिस सेट देखने वाले हैं और इस प्रैक्टिस सेट में हम 25 महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे। इसी के साथ साथ आपको 3000 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज कंप्लीट करा दी जाएगी। हमारे द्वारा जो आपको क्लास उपलब्ध कराई जा रही है, आप इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो जाएं। आपको यह पीडीएफ निःशुल्क दिए जाएंगे। इसी के साथ साथ आप निःशुल्क टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि मानव शरीर के लिए सुखदायक ताप परिसर कौन सा होता है? 20 से 25 डिग्री सेल्सियस या 25 से 30 डिग्री सेल्सियस या 150 से 120 डिग्री सेल्सियस या फिर 250 से 240 डिग्री सेल्सियस। तो मानव शरीर के लिए सबसे सुखदायक ताप परिसर में शामिल होता है मित्रों 20 से 25 डिग्री सेल्सियस ताप परिसर। ओके, 20 से 25 डिग्री सेल्सियस मानव शरीर के लिए सुखदायक ताप परिसर होता है। ओके, जो टेम्परेचर लिमिट होती है वो कितनी होती है? 20 से 25 डिग्री सेल्सियस। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है पर्यावरण में। अगला प्रश्न है कि ज्वालामुखी फटने पर कौन सा प्रकृति चक्र प्रभावित होता है? जब ज्वालामुखी फटता है तो फास्फोरस चक्र प्रभावित होता है या कार्बन चक्र या नाइट्रोजन चक्र या फिर सल्फर चक्र। तो इसका सही जवाब है कि ज्वालामुखी फटने पर प्रकृति का जो चक्र प्रभावित होता है वह है फास्फोरस चक्र। फास्फोरस चक्र प्रभावित होता है ज्वालामुखी के फटने पर। हमेशा याद रखिएगा, न तो कार्बन चक्र और न ही नाइट्रोजन चक्र, कौन सा? फास्फोरस चक्र प्रभावित होता है। अगला प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की दर अधिकतम कब होती है? 70 से 100 डिग्री फ़ारेनहाइट पर या फिर 60 से 80 फ़ारेनहाइट पर या फिर 50 से 70 फ़ारेनहाइट पर या 70 से 130 फ़ारेनहाइट पर। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की दर अधिकतम होती है 70 से 100 फ़ारेनहाइट पर। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब। प्रश्न है कि कौन सा सबसे कम ताप परिसर को बर्दाश्त कर सकता है? सबसे कम ताप परिसर पूछा है, सबसे कम ताप परिसर को कौन बर्दाश्त कर सकता है? तो इसका सही जवाब होगा घोंघा, दीमक, टोंड या फिर ओएस्टर। तो इसका सही जवाब है कि सबसे कम ताप परिसर को घोंघा बर्दाश्त कर सकता है। ओके, अगला प्रश्न है कि इस लंबे ताप परिसर को सहन कर लेने वाले प्राणी क्या कहलाते हैं? ऐसे प्राणी जो लंबे ताप परिसर को सहन कर सकते हैं उन्हें पृथुतापी कहते हैं, दीर्घतापी, तनुतापी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है कि ऐसे जीवों को या ऐसे प्राणियों को जो लंबे ताप परिसर को सहन कर सकते हैं इन्हें पृथुतापी कहा जाता है। प्रश्न है कि मूंगे की चट्टानें स्थित हैं कहाँ? 30 से तीस डिग्री नॉर्थ से तीस डिग्री अक्षांश, या प्रशांत महासागर, या फिर दस डिग्री नॉर्थ और दस डिग्री साउथ, या भूमध्य रेखा के पास। तो मूंगे या कोरल की चट्टानें स्थित हैं मित्रों कहाँ? तीस डिग्री नॉर्थ और तीस डिग्री साउथ अक्षांश पर। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि संसार में पर्यावरण जागरूकता की शुरुआत किसने की थी? रसेल कॉर्सन ने, या फिर विलियम हैवेट ने, या ई पी ओडम ने, या फिर ए जी टांसले ने? तो संसार में पर्यावरण जागरूकता की शुरुआत सबसे पहले की रसेल कॉर्सन ने। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि कौन सा गर्म रुधिरधारी जंतु है? वार्म ब्लडेड एनिमल इनमें से कौन है? कबूतर, गौरैया, मनुष्य या फिर कोबरा। तो अब तक प्रश्न क्रमांक सात तक हमने जो प्रश्न देखे उन सभी का आंसर क्या था? ए। ओके, ऑप्शन ए था। अब प्रश्न क्रमांक आठ का सही जवाब है ऑप्शन डी, कोबरा जो है वो वार्म ब्लडेड एनिमल्स में शामिल किया जाता है, अर्थात गर्म रुधिरधारी जंतु है। प्रश्न है कि किस जंतु की लिंगानुपात ताप से सबसे अधिक प्रभावित होती है? केंचुआ, कॉकरोच, व्हेल या फिर रोटिफर्स। तो इसका सही जवाब है मित्रों प्रश्न क्रमांक नौ का ऑप्शन डी रोटिफर्स। ओके, अगला प्रश्न है कि प्रकाश स्रोत के विपरीत दिशा में गमन करता है कौन? केंचुआ, अमीबा, फ्लैजिलेट्स या उपरोक्त सभी। तो प्रकाश स्रोत के विपरीत दिशा में गमन करता है केंचुआ। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि कम प्रकाश वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो कम प्रकाश वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे कहलाते हैं सियोफाइट, हेलोफाइट, सेफ्रोफाइट या फिर हाइड्रोफाइट। तो मित्रों इसका सही जवाब है सियोफाइट। ओके, जो पौधे कम प्रकाश में पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं? सियोफाइट। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है जीव द्रव्य का पीएच मूल्य क्या होता है या पीएच मान क्या होता है? तो जीव द्रव्य का पीएच मान होता है, ये तथ्यात्मक प्रश्न है, सीधे सीधे आपको याद होना चाहिए। तो इसका सही जवाब है एक दशमलव जीरो दो आठ। ओके, पीएच वैल्यू कितनी होती है जीव द्रव्य की? एक दशमलव जीरो दो आठ। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की आदर्श मात्रा कितनी मानी जाती है? तीन प्रतिशत या जीरो दशमलव तीन या जीरो दशमलव जीरो तीन या जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन प्रतिशत। तो मित्रों इसका सही जवाब है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की आदर्श मात्रा मानी जाती है कितनी? तो मित्रों इसका सही जवाब है जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है प्रश्न क्रमांक तेरह का। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल का सबसे परिवर्तनशील तत्व कौन सा है? सी ओ टू, जलवाष्प, ओ टू या नाइट्रोजन? तो वायुमंडल का सबसे परिवर्तनशील तत्व है ओ टू, ओके, ऑक्सीजन। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल की वह सीमा जिसमें ऊंचाई के साथ ताप गिरना बंद हो जाता है वो उस वो क्षोभ मंडल कहलाता है या मध्यमंडल या आयन मंडल या फिर बाह्य मंडल। तो वायुमंडल की वह सीमा जिसमें ऊंचाई के साथ ताप गिरना बंद हो जाता है वह क्षोभ मंडल कहलाता है। प्रश्न है कि जिसकी अंतिम सीमा अंतरिक्ष से आरंभ होती है वो क्या कहलाता है? बाह्यमंडल, मध्यमंडल, आयन मंडल या समताप मंडल? तो मित्रों ये कहलाता है बाह्यमंडल, जिसकी अंतिम सीमा कहाँ से? अंतरिक्ष से आरंभ होती है। प्रश्न है कि कौन सा प्राथमिक सेल में सम्मिलित नहीं है? ग्रेनाइट, बेसाल्ट, डोलोमाइट या कोयला? तो प्राथमिक सेल में सम्मिलित नहीं है वो है कोयला, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि रॉस वी लहरों का संबंध किससे है? मौसम से, महासागर से, तालाब से या फिर भूकंपीय पट्टी? तो रॉस वी लहरों का संबंध है मौसम से। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि एक्वीफर का संबंध किससे है? तो एक्वीफर का संबंध पानी से होता है या भूमिगत जल से या वर्षा जल से या मिट्टी के कटाव से? तो एक्वीफर का संबंध होता है भूमिगत जल से। प्रश्न है कि महासागर जिसमें विरोधी दशाओं में से दो धाराएं एक साथ चलती हैं वो अरब सागर है या भूमध्य सागर या मृत सागर या फिर प्रशांत महासागर। तो ऐसा महासागर जिसमें विरोधी दिशाओं में दो धाराएं एक साथ चलती हैं वो सागर है मित्रों भूमध्य सागर। ओके, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि फोटोकॉपी मशीन कौन सा प्रदूषक उत्पन्न करती है? तो फोटोकॉपी मशीन उत्पन्न करती है ओजोन, ऑप्शन ए इसका सही जवाब। प्रश्न है कि कमरे में फॉर्मेल्डिहाइड प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत क्या होता है? तो फर्नीचर। कमरे में फॉर्मेल्डिहाइड प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत होता है फर्नीचर। प्रश्न है तेईसवां कि अखबार की स्याही में पाया जाने वाला विषैला तत्व कौन सा कौन सा होता है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण है और सामान्य सा प्रश्न है। तो अखबार की स्याही में पाया जाने वाला जो विषैला तत्व होता है वह होता है लेड। ओके, अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन अर्थात डब्ल्यू एच ओ के अनुसार वायुमंडल में निलंबित कणों के अनुज्ञेय सीमा क्या है?
तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए के 120 से 150 माइक्रोग्राम। अगला प्रश्न है कि ग्रीन हाउस गैसों के प्रति व्यक्ति उत्सर्जन में विश्व में प्रथम स्थान पर कौन है? तो ग्रीन हाउस गैसों के प्रति व्यक्ति उत्सर्जन के मामले में अगर देखा जाए तो अमेरिका प्रथम स्थान पर आता है। मित्रों, आपका स्कोर क्या रहा, 25 में से आप कितने प्रश्न सही कर पाए, कमेंट जरूर करें। और इसी तरह के सभी क्लासेस के लिए आप बने रहिएगा Tez Education के साथ। इसी के साथ साथ आप हर क्लास का पीडीएफ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर शामिल होकर प्राप्त कर सकते हैं।